हम बात कर रहे हैं ABCD की तो ABCD के हैं हमारे 26 अक्सर एक पर दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे चोदे पंद्रे शोले सत्रे अठारे 19, 20, 21, 23, 24, 25 और 26 तो 26 अक्सर है बार बार हम लिखेंगे इन 26 अक्सरों को और जब देखेंगे भई ए जो एक पारा जैड़ 26 पारा हैं तेरे पारा हैं चोदे पारा हैं सुनिस पारा टी बीस पारा तो बहुत टैम लग जागा हम याद ही होना चाहिए ठीक है जैसे हैं अगर तो अक्सरों की बात करें यू की और बी की अगर बात करें ठीक है तो यू माने होँए तुम अर्वी माने होँए हम तुम 21 और हम 22 है वही है तुम 21 और हम 22 जब तो पढ़ा रहे हैं नहीं तुम्हारे जैसा तो तुम्हारे बार बने बैठते हैं ठीक जैसे बात करें आई तो आई जो है, जिस है कहीं हम लिखें आई को किसी sentence में starting में, तो जिस है लिखें हमने I have a pen, तो ऐसे लिख दें, और यो अगर मैं English में लिख रहा हूँ, गनिस में लिख रहा हूँ, तो किसी sentence ले रहा हूँ, आठ ले रहा हूँ, तो यो आठ पर है, जी में अगर देख रहा है, तो अगर यो डंडा खेंजद है, तो इसमें कोई एक अकसर छुपा हूँ दिखाई दे रहा, साथ, साथ ही पर है यो, ठीक है, और देखो, इवनिंग, फांच बजें ऐसर पजने कोई आठ पहूँ, होगी जबी तो इमनिंग होगी उससे पहले तो सब काम का जिकाट है मैं चार बज़े इमनिंग थोड़ी ना बता है पांच बज़ी बता मैं शाम होगी घर चलने का टाइम हो गया ठिक अब देख कोई यह है कि तो जिसे अभी भी IPL चलना तो IPL में क्या चलता है T20 चलना है T20 तो T20 का मदला T20 पर ही है और उसमें अभी पंजाब की ठीम का नाम कुछ बदल दिया इनों है पहले क्या था Kings 11 पंजाब Kings 11 के फोर 11 के जो है वो 11 पारा ठिक तो इस तरह से हम याद कर सकें और एक याद कर सकें हम EJOTY यह 5-5 के कैप पर है E5 पर है J10 पर है O15 पर है T20 पर है और Y25 देख सको तो ठीक है E5 पर है J जो है वो 10 पर है O जो है वो 15 पर है T हमने पहले बदा दिया 20 पर है और Y जो है तुम्हारा वो 25 पर है ऐसी एक हो है फलरेक्स F L R X यह 6-6 के अंतर पर है यह 6 है यह 12 है यह 18 है और यह 24 है मक्की मैं समझता है जब हम इन्हें लिखेंगे बार बार इनके नंबर लिखेंगे तो हमारे और भी आ दो जाएंगे जादे तर हमारे आ लिए इनमें देखो कि तो जादे तर आ लिए अबी सीडी के हमें जरूत नहीं पढ़ती दारेक्ट्रिप को किसी को पता आपको पता कि यह कौण से नंबर पर इस टार्टिंग के चारक्स रोगा लास्ट के चारक्स रोग अभी सब कुबता एक सब को बात खरें जैसे तुम किसी उसको पकड़ना जाओ जैसे गाउं में छोल के लिए जब जाटने चला है तो पकड़ने लावे लिया तो गर में तुम्हारे पिताजी है या जो बड़ा वजरुगा उन्हों कहा होगा जिसने अगर एबिशीड भी नहीं पढ़ रखी वो भी इस बाल तो कहते हैं कि इस पर छोल के विशीडी भी आवे नहीं आती या तो इससे पर पकड़ लाया तो एबिशीडी तो वह भी कह र लिख है या लैटर लिख है हमने इंगलिस में कभी तो हम बताए जाए कि लास्ट में नाम की जाए कि क्या लिख दो एक्स वाई जार तो वैसी नॉर्मल से चीज़ है कि हमें वैसे भी याद होंगे एक दूसरे के अपोजिट अक्सरों को अगर हमें याद करना हो तो करके लेसा कर्के एक दो मतलब क्या है कि मां सारी समय है लिखाया नहीं कहीं कान बेंट लिखा हुआ है ऐसे से चॉट बच्छे मिले और बड़े बड़े हैं यहापर सब चीज है बाइ बी वाई बाई जिसम जाव है तो वैसे याद हो जागा बाई बाई ठीक है CX छोड़ा बच्चे जो क्रेक्स कहाँ है क्रेक्स कहों हम किस से जोड सकें C और X जोड सकें धियान नगा हम है कि एक दूसरे को उड़ते हैं DW डूख को हम कैसे भारे कर सकें बूसके हैं दूदॉध वला भी यादगर सकें डूफole जबी हैध कर ना कि किस की बात शुब की सब्सक्राइब है ieNe सबूद तो नारवालायाद रखो और स्थी sorrow को जिक्याद नहीं है यह जो जैसी चीज ले रहा है वो उसके साब शयाद रख लो अक दूद पिने वाला तो दूद वाला याद रखे और दारू पिने वाला तो दारू वाला याद रखे EV का मतलब हो जागा इवनिंग EV इवनिंग छीक है F.U. फादर और अंकल F.U. फादर यू फुर अंकल बई दो याद में से डरो और तो किसे डड़ते नहीं जो आजगल के बच्चे हैं वो तो उसे डुर है यहां तो फादर से अंकल से मास्टर तो ड़ते नहीं तो यह याद रखना फादर और अंकल की बात है G.T. यह सब को बता G.T. रोड है ठीक है? G.T. रोड हमारे यहां को निकल लिए तो यह G.T. रोड है H.S. सब को पता हाई स्कूल करके आए तुम H.S. किस कूल लिखा जा? हाई स्कूल को H.S.E. लिखा जा ठीक है? I.R. इंडियन रेलवे I.R. कमचल लव रोगया, इंडियन रेलवे ठीक है जी? Đे क्यूं ? जैपुर, पीन याद रख लो verf ब्रेजा और K.P. कमचल लवजाईगा कमला पसंद याद रख सकते हैं? ठीक है जी? मुधन याद रख सकते हैं? ठीक है तो L.O. कमचल लवजाईगा бесп उसके बाद तो मैं नहीं बनेगा आदमें बनेगा तो इस तरह से यह हम हैं एक दो से के आपोजिट याद होंगे कभी हमें एक आपोजिट लिखना पड़ा है तो जैड लिखने में दिखा जाने कि एक आपोजिट एक उल्टा जो है वह जैड हो है यादा जाएगा कि सी का उल्टा एक्स है उल्टा कैसे बता रहे हम कि जैसे सी जो है स्टार्टिंग के तरफ से एक तरफ से तीसे नंबर पर एक्स आरा हुआ एक की तरफ से चोथे नंबर पर डी है तो जैड की तरफ से चोथे नंबर पर डबलो आएगा एक की तरफ से एम तेरवे नंबर पर ए तो जैड की तरफ से एन तेरवे नंबर पर है ठीक है ऐसी अगर मैं बात करूँ F जो है A की तरफ से छटे नमबर पह है तो U जो है Z की तरफ से छटे नमबर पह है G A की तरफ से साथ नमबर पह है तो T Z की तरफ से साथ नमबर पह है